नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया वैष्णव। क्या आपको पता है कि भारत में 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है और किस प्रकार भारत ने Bangladesh के गठन में एक अहम भूमिका निभाई थी, जिसके कारण भारत ने Pakistan के साथ 1971 में युद्ध भी किया था। आइए इस वीडियो में हम जानेंगे कि 16 दिसंबर को विजय दिवस क्यों मनाया जाता है। 1971 का युद्ध भारत और Pakistan के बीच एक सैन्य संघर्ष था। इसका आरंभ Pakistan द्वारा 3 दिसंबर 1971 को हुआ। Pakistan ने भारतीय वायुसेना के 11 स्टेशन पर हवाई हमले किए। इसके परिणाम स्वरूप भारतीय सेना ने पूर्वी Pakistan में Bangladesh स्वतंत्रता संग्राम में बंगाली राष्ट्रवादी गुटों के समर्थन के लिए तैयार हो गई थी। युद्ध की शुरुआत आखिर हुई कैसे? Pakistan की सरकार और सेना पूर्वी Pakistan में रहने वाले अपने ही लोगों पर जुल्म और बेगुनाह लोगों की हत्या कर रही थी, और यह सब सिर्फ इसलिए क्योंकि पूर्वी Pakistan में रहने वाले लोग अपने ही Pakistan की सेना के खिलाफ आवाज उठा रही थी। इतना ही नहीं, बल्कि उनकी आवाज दबाने के लिए Pakistan ने पूर्वी Pakistan में नरसंहार शुरू कर दिया था। वहां के लोग अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागने भी लगे। कैसे भारत ने पूर्वी Pakistan की मदद की थी और क्यों? सबसे पहले भारत ने Pakistan पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बनाया था। आइए देखते हैं कैसे। ये शरणार्थी पूर्वी Pakistan की सीमा से लगे भारतीय राज्यों में पहुंच गए थे। ऐसा कहा जाता है कि लगभग 10 लाख शरणार्थी भारत पहुंचे थे। उस समय भारत के प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी ने स्थिति को देखकर भारतीय फौज को युद्ध की तैयारी का आदेश दिया और दूसरी तरफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Pakistan पर दबाव बनाने की कोशिश शुरू कर दी थी। तत्कालीन हुई भारत और अमेरिका के साथ बैठक में भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने यह साफ-साफ कह दिया था कि अगर अमेरिका Pakistan को नहीं रोकेगा तो भारत Pakistan में सैनिक कार्रवाई के लिए मजबूर होगा। भारत के कई राज्यों में शांति भंग हो रही थी। इसको देखकर प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 9 अगस्त 1971 को सोवियत संघ के साथ समझौता किया, जिसमें दोनों देशों की सुरक्षा का भरोसा दिया गया। इसी युद्ध के दौरान हुआ mukti bahini सेना का जन्म। पूर्वी Pakistan में हालात बहुत खराब होते जा रहे थे। Police, paramilitary force, East Pakistan Rifles, East Bengal regiment के बंगाली सैनिक ने Pakistan फौज के खिलाफ बगावत कर खुद को आज़ाद घोषित करना शुरू कर दिया था।
वहाँ के लोगों को फौजी ट्रेनिंग दी जा रही थी। भारत और भारत के लोगों ने वहाँ के लोगों की खूब मदद करी तथा इसी से होता है mukti bahini सेना का जन्म। भारत के कुछ शहरों में 3 दिसंबर 1971 को Pakistan विमानों ने बमबारी शुरू कर दी थी, जिसके कारण भारत और Pakistan में युद्ध शुरू हो गया था। 4 दिसंबर 1971 को भारत ने ऑपरेशन ट्राइडेंट शुरू किया। इस ऑपरेशन में भारतीय नेवी ने बंगाल की खाड़ी में समुद्र की ओर से Pakistan नौसेना को टक्कर दी और दूसरी तरफ Pakistan की सेना का भी सामना किया। भारतीय नौसेना ने 5 दिसंबर 1971 को कराची बंदरगाह पर बमबारी करी, पाकिस्तानी नेवी हेडक्वार्टर को तबाह किया। इसी समय इंदिरा गांधी ने पूर्वी Pakistan को एक नया राष्ट्र Bangladesh के रूप में बनाने का ऐलान किया। इसका मतलब Bangladesh Pakistan का हिस्सा न होकर एक नया राष्ट्र बन गया। परिणाम स्वरूप Pakistan ने 16 दिसंबर 1971 को सरेंडर किया था तथा 93,000 पाकिस्तानी सैनिकों ने आत्मसमर्पण कर दिया था। इस प्रकार 16 दिसंबर 1971 को Bangladesh का एक नया राष्ट्र के रूप में जन्म हुआ और पूर्वी Pakistan Pakistan से आज़ाद हो गया था। इस युद्ध को भारत के लिए ऐतिहासिक युद्ध माना जाता है। भारत की Pakistan पर विजय के उपलक्ष्य में 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, हमारे चैनल Gyan Se Yaari को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।